Anime is here. Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के नए वीडियो में और call of the night के तीसरे एपिसोड के Hindi Explanation में। तीसरे एपिसोड की शुरुआत होती है जहां Yamori और Nazuna एक बिल्डिंग पर बैठे होते हैं, जहां Nazuna Yamori से ये पूछती है कि क्या सच में उसका कोई दोस्त नहीं है। जवाब में हमारा भोला Yamori उसे ये कहता है कि किस पॉइंट से हम किसी को दोस्त कहते हैं। तो जवाब में Nazuna उसे ये कहती है कि जब तुम किसी को दोस्त मान लो तब से। और Nazuna Yamori से ये भी कहती है कि तुम्हें देखकर ऐसा ही लगता है कि तुम्हें दोस्त बनाना है और तुम दोस्त बनाना चाहते हो। फिर अगले सीन में जहां सेकंड एपिसोड का एंड हुआ था, जहां एक लड़की ने Yamori से पूछा कि वो यहाँ क्या कर रहा है। इसके आगे Yamori ये कहता है कि ये रिसीवर तुम्हारे पास कैसे आया। दरअसल ये लड़की Yamori की बचपन की दोस्त होती है जिसका नाम Akira होता है। और अगले सीन में Akira Yamori से ये कहती है कि ये तुमने ही मुझे दिया था, यानी उस मेल बॉक्स पर रखा था बचपन में, और उसने इसे ले लिया। और Akira Yamori से कहती है कि उसे खुशी है कि वो यानी Yamori ठीक है क्योंकि वो दोनों दोस्त हैं। और अगले सीन में वो कुछ बात करते हैं और Akira Yamori से कल फिर से इसी टाइम और जगह पर मिलने को कहती है। और अगले सीन में फिर एक रात Yamori और Nazuna एक साथ होते हैं, जहां Yamori जल्दी निकल जाता है और Nazuna उसे ये कहती है कि क्या वो किसी और लड़की से मिलने जा रहा है। और ये सुनकर Yamori थोड़ा डरकर उस बात से इनकार कर देता है। फिर वो वहां से चला जाता है। और अगले सीन में वो भागकर उसी जगह पर पहुंच जाता है जहां कल उसे Akira मिली थी। और फिर वो दोनों साथ बैठ जाते हैं और थोड़ी देर कुछ बात करते हैं। Yamori रोज Nazuna से मिलने के बाद Akira से भी रोज मिलने लगता है। और जब Akira और Yamori बात कर रहे होते हैं तभी अचानक Nazuna उसे देख लेती है और उसे देखकर Yamori घबरा जाता है और ये सोचता है कि अब वो क्या करेगा। और फिर Nazuna वहां आकर Akira से कुछ बात करती है और उसे कहती है कि उसका और Yamori का रिश्ता सिर्फ फिजिकल है। और अगले सीन में Nazuna Yamori को खड़े होने को कहती है और फिर Akira के सामने उसका खून फिर से चूस लेती है। और ये सब देखकर Akira Nazuna से ये पूछती है कि वो है कौन, और Nazuna उसे ये कहती है कि
吸血気に決まってんだろ。
और अगले सीन में वो तीनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और कुछ बात करते हैं और Akira Yamori से ये कहती है कि उसे स्कूल वापस आना चाहिए क्योंकि Akira का मन स्कूल में नहीं लगता और उसे अकेला महसूस होता है। लेकिन Yamori Akira को कोई जवाब नहीं देता। फिर Nazuna ये सुनकर वहां से चली जाती है और Yamori भी उसके जाने के बाद उसके पीछे चला जाता है और Nazuna के पास पहुंच जाता है और उससे पूछता है कि वो उससे नाराज़ क्यों है। लेकिन Nazuna वहां से चली जाती है और फिर अगले सीन में Yamori उससे जगह-जगह ढूंढता है और फिर एक जगह बैठ जाता है जहां वो अपने रिसीवर से उसे फिर से कॉल करता है और इस बार Nazuna उससे बात करती है। वो Yamori से ये पूछती है कि जब Akira ने उससे स्कूल की बात की तो उसने कोई जवाब क्यों नहीं दिया। तो Yamori Nazuna से ये कहता है कि क्योंकि उसे स्कूल नहीं जाना बल्कि एक वैम्पायर बनना है। और ये सुनकर Nazuna उसे अपने पास बुलाती है और फिर और आखिर में Yamori ये कहता है कि शायद दोस्त एक दूसरे को किस नहीं करते। और यह खत्म होता है call of the night का 3rd episode. यार अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और ऐसे और भी हिंदी डब्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही और अगले वीडियो तक कीप वॉचिंग।